गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज का जो हमारा रिवीजन का टॉपिक रहेगा वो क्या रहेगा? कनेक्शंस ऑफ inductors ठीक है? लॉकडाउन के बाद हमने जो पढ़ा था तेईस तारीख मतलब तेईस मार्च का जो पहले दिन जो हमने देखा था लॉकडाउन के बाद का पहला दिन, वो क्या था? कनेक्शंस ऑफ inductors ठीक है? तो कनेक्शन ऑफ inductors की अगर हम बात करेंगे तो जैसा कि हम रजिस्टर मतलब प्रतिरोध और कैपेसिटर यानी संधारित्र के कनेक्शन के बारे में पढ़े थे कौन कौन सा जो है कि पहला हमने देखा था कौन सा सीरीज कनेक्शन और इसके बाद दूसरा हमने क्या देखा था? पैरेलल कनेक्शन, ठीक, पैरेलल कनेक्शन। तो उसी तरीके से हम inductors की भी बात करेंगे। क्या चीज़? inductors का जो पहला कनेक्शन होगा वो हमारा कौन सा होगा? Series connection. Series connection में क्या होता है? सीरीज कनेक्शन का मतलब ये चीज़ होगा कि अगर ये हमारा इंडक्टर है, ठीक है, ये तो इस इंडक्टर का ये पहला टर्मिनल होगा, ये दूसरा होगा, इस मतलब पहले इंडक्टर का, फिर ये हमारा दूसरा इंडक्टर है, दूसरे वाले इंडक्टर का भी ये पहला होगा, ये दूसरा होगा। तो किसी भी इंडक्टर का दूसरे टर्मिनल का दूसरे इंडक्टर के पहले वाले टर्मिनल से अगर हम मिला देंगे और ऐसा जो है कि कनेक्शन हम आगे की ओर करते जाएँगे तो वो जो हमारा कनेक्शन मतलब वो जो हमारा कनेक्शन बनेगा वो कौन सा बनेगा? सीरीज कनेक्शन, ठीक है। फिर फर्दर हम क्या करेंगे, पहले वाले का पहले टर्मिनल को सबसे लास्ट वाले के दूसरे टर्मिनल से हम उसको किसी एक वोल्टेज सोर्स से क्या कर देंगे, कनेक्ट कर देंगे। तो ये कौन सा होगा हमारा सीरीज कनेक्शन, ठीक है। तो इस केस में क्या होता है, जैसा कि हम जानते हैं कि सीरीज कनेक्शन में वोल्टेज क्या होगा, वेरी करेगा, मतलब हर जितने भी हमारे जित कंपोनेंट होंगे हर एक कंपोनेंट के क्रॉस क्या होगा, वोल्टेज अलग अलग होगा, लेकिन करंट की वैल्यू क्या होती है, सेम होती है, ठीक। तो यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ करंट जो है अगर I suppose किया अगर फ्लो कर रहा है तो सभी रजिस्टर सॉरी सभी इंडक्टर के क्रॉस जो करंट होगा वो कितना होगा, आई एम्पियर ही होगा। लेकिन वोल्टेज की अगर हम बात करेंगे, अगर इंडक्टर की वैल्यू L1, L2 और L3 अगर ये अलग अलग होंगे तो इनके अक्रॉस जो वोल्टेज होगा उसका मान भी क्या होगा, अलग अलग होगा, ठीक। लेकिन सपोज करो कि अगर L1 बराबर L2 बराबर L3 अगर होता तो इस केस में जितने भी L1 हो चाहे L2 हो या L3 हो, सबके अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो कितना हो जाएगा, वो इक्वल होगा, ठीक। तो इंडक्टर की वैल्यू अगर डिफरेंट होगी तो वैल्यू ऑफ वोल्टेज डिफरेंट होगा, अदरवाइज अगर सेम होता है तो उस केस में क्या हो जाएगा, जितने नंबर ऑफ इंडक्टर होंगे उतने नंबर ऑफ इंडक्टर से उस टोटल वोल्टेज में हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। तो अगर यहाँ L1, L2, L3 अगर बराबर होता तो कितने इंडक्टर हैं, वन टू थ्री, तो हर एक इंडक्टर के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा we by three होता, ठीक।
चलिए आइए अपने टॉपिक पे अगर हम देखें तो सीरीज़ कनेक्शन क्या होता है, ये चीज़ें तो हम समझ गए। तो अब यहाँ पर देखिए जितने भी हमारे वोल्टेज हैं क्या होंगे, अगर ये हमारा जो कनेक्शन है वो कौन सा है, सीरीज कनेक्शन है। सपोज किया इसके क्रॉस जो टोटल वोल्टेज होगा वो वी टी हुआ, तो वी टी बराबर कितना होगा, ये V one plus V two plus V three, ठीक है। दिस मान लिया समीकरण एक, ठीक। अब सपोज किया कि जो सर्किट है उस सर्किट में जो जो करंट फ्लो कर रहा है वो कितना है, आई एम्पियर, और फ्लक्स मतलब इंडक्टर है तो उसमें क्या होगा, करंट चेंज होगा, ठीक है। तो जो चेंज होने वाली करंट की रेट है वो कितनी होगी, D I by D T. तब उस केस में हम क्या करेंगे कि यहाँ पर जो हमारा इक्वेशन वन है उस इक्वेशन में D I by D T से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, V T upon D I by D T equal to V one upon D I by D T plus V two upon D I by D T plus V three upon D I by D T, ठीक। अब एक चीज़ ये देखिए कि अगर अगर ये हमारा इंडक्टर है, ठीक है, तो इस केस में इसके अक्रॉस, इस इंडक्टर के अक्रॉस जो वोल्टेज की वैल्यू होगी वो कितना होगा, V बराबर, अगर इंडक्टर की वैल्यू L है तो L D I by D T, ठीक है। तो तो क्या होगा, तो उस केस में हम पता है V बराबर L D I by D T, तो L की वैल्यू अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो कितना मिलेगा, V upon D I by D T, ठीक है। तो अरे तो L equivalent की वैल्यू अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो कितना होगा, देखो यहाँ पर इसकी value V V T by V T upon D I by D T जो लिखा है ये कितना हो जाएगा, अगर हम टोटल वोल्टेज लिए हैं तो सपोज किया ये हमारा कितना हो गया एल इक्विवेलेंट, और एल इक्विवेलेंट बराबर कितना हो जाएगा, ये we one है तो we one के क्रॉस जो इंडक्टर है वो एल वन है, ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा L one plus L two plus L three, ठीक। अच्छा, इस एक्सप्रेशन को देखने के बाद हम क्या मतलब यहाँ क्या देखते हैं, यहाँ पर हम ये चीज़ देखते हैं कि अगर हमारा रजिस्टर भी अगर सीरीज में कनेक्ट होता, अगर इसका आर वन है और ये are to है, तो अगर यहाँ आर इक्विवेलेंट अगर हम निकालते थे तो कितना निकालते थे, R one plus R two. तो कहने का मतलब ये है कि जो इक्विवेलेंट हमारा रजिस्टर का होगा वही इक्विवेलेंट किसका होगा, इंडक्टर का भी, ठीक। बस अगर इंडक्टर हमारे सीरीज में है तो एल इक्विवेलेंट कितना होगा, L one plus L two plus L three. Resistor होता था तो कितना होता था, R one plus R two plus R three, ठीक।
अब सपोज किया यहाँ तो तीन का था, अगर एन इंडक्टर लगे होंगे तब क्या होगा? तो एन इंडक्टर अगर लगे होंगे तो एल इक्विवेलेंट कितना होगा? समेशन एल एन कितना होगा? समेशन एल एन, ठीक है। और एन की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक? एन बराबर एक से लेकर के एन तक, ठीक। तो ये रहा हमारा एक सीरीज कनेक्शन का। अगर हम पैरेलल की बात करेंगे तो पैरेलल कनेक्शन भी हम जानते हैं क्या होता है। पैरेलल कनेक्शन होता था कि जितने भी हमारे इंडक्टर हैं, ठीक है, अगर ये इन पहले वाले इंडक्टर का पहला दूसरा पहला दूसरा पहला दूसरा अगर है तो जितने भी हमारे कंपोनेंट होंगे सभी कंपोनेंट का पहले वाले टर्मिनल को पहले सबका जो है कि पहला टर्मिनल जोड़ देंगे और दूसरे वाले टर्मिनल को क्या करेंगे, सबका दूसरा टर्मिनल एक साथ जोड़ करके उनके अक्रॉस हम क्या करेंगे, वोल्टेज सोर्स अप्लाई करेंगे। तो इस टाइप का जो कनेक्शन होगा वो क्या होगा हमारा पैरेलल कनेक्शन, ठीक। तो पैरेलल कनेक्शन में क्या होता है, वोल्टेज बराबर होता है करंट इक्वल, वोल्टेज बराबर होता है और करंट अलग अलग होता है, ठीक। तो इस केस में क्या होगा, इधर अगर हम देखें तो <clears throat> यहाँ पर तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो क्या चीज़ हमें मिलेगा, यहाँ मिलेगा अगर टोटल करंट इस सर्किट में जो फ्लो हो रहा है वो आई एम्पियर अगर है तो सपोज करो कि इसमें आई मतलब यहाँ I one, यहाँ आई टू और यहाँ अगर I three flow हो रहा है तो टोटल करंट I बराबर हमें कितना मिलेगा, I one plus I two plus I three, ठीक। तो इसको हमने सपोज किया ये क्या है, इक्वेशन वन, ठीक। अब क्या करेंगे इस केस में, इस इक्वेशन में हम टी के रिस्पेक्ट में उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कित क्या चीज़ होगा, D I T by D T फिर D I one by D T plus D I two by D T plus D I three by D three sorry D T, ठीक। तो अब हमें क्या पता है कि वी बराबर क्या होता है, L D I by D T, तो D I by D T का मान कितना हो जाएगा, वी बाई एल। तो इस केस में अगर वोल्टेज की अगर हम बात करेंगे तो वोल्टेज कितना था, वी टी, ठीक है। सभी इन जितने भी हमारे यहाँ पे इंडक्टर होंगे सबके क्रॉस क्या मिलेगा, वोल्टेज वी टी, यहाँ पर भी मिलेगा वी टी और यहाँ पर भी क्या मिलेगा वी टी, ठीक है। तो सबके क्रॉस जब वोल्टेज वी टी मिल रहा है तो हम क्या लिख सकते हैं, अगर ये D I T by D T है तो यहाँ पे क्या मिलेगा? वी टी अपॉन, अगर टोटल करंट है तो हमने सपोज किया एल इक्विवेलेंट, ठीक है, तो V T upon L equivalent equal to I one के क्रॉस कितना? V T by L one, I two के cross V T by L two, I three के cross V T by L three. V T सभी से क्या है? कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमें क्या मिलेगा? One upon L equivalent is equal to one upon L one plus one upon L two plus one upon L three. तो अगर आप, ये तो तीन के लिए था, अगर एन अगर एन इंडक्टर लगे होंगे तो इस केस में वन मतलब जो हमारा इक्विवेलेंट इंडक्टेंस होगा, इंडक्टर होगा, वो कितना मिलेगा? One upon L N, N की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक? वन से लेकर के एन तक। तो ये एक ओवरऑल व्यू रहा कि इसका सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन का, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा वो क्या है, जो इंडक्टर होता है उस इंडक्टर में कितना एनर्जी स्टोर होता है, ठीक। तो कितना एनर्जी स्टोर होगा, तो सपोज किया कि अगर कोई इंडक्टर है, उस इंडक्टर में, अगर उस इंडक्टर में जो करंट की वैल्यू होगी, सपोज किया कि जीरो से आई एम्पियर अगर किया जा रहा है तो इंड्यूस्ड वोल्टेज की वैल्यू कितना होगा, इंड्यूस्ड वोल्टेज बराबर कितना होगा, ई बराबर कितना, L D I by D T, ठीक है। आई से दोनों तरफ अगर हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो E into I is equal to L into I D I by D T, ठीक। अब दोनों तरफ हम क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। तो जब इंटीग्रेट किया तो हमें क्या मिलेगा, सब डब्लू बराबर इंटीग्रेशन ऑफ ई आई, ठीक, और जीरो से लेकर के आई तक उसको इंटीग्रेट किया, क्यों, क्योंकि यहाँ से जो एम करंट की वैल्यू कितना से कितना बढ़ा रहे, जीरो से आई एम्पियर तक, ठीक है। तो जीरो से आई एम्पियर तक अगर हमने इसको इंटीग्रेट किया तो हमें क्या चीज़ मिलेगा, डब्लू बराबर one by two L I square, ठीक। तो ये एक हमारा ओवरव्यू है किसका, कनेक्शन का, ठीक है। Thank you.